नमस्कार दोस्तों, मैं हयात मोहम्मद टेक्निकल जन channel में आपका स्वागत करता हूं। आज मैं कुछ ऐसे smartphone के बारे में बताऊंगा जो बीस हज़ार से कम की प्राइस में आते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले नंबर पे हमने रखा है samsung m51 4G। यह मोबाइल थोड़ा पुराना ज़रूर है, लेकिन इसमें दमदार फीचर दिया गया है। इसके display की बात करें तो इसमें 6.7 इंच की full HD super AMOLED display दिया गया है। display के प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 दिया गया है, जो एक पंच होल display है। बात करें इसके कैमरे की तो इसमें क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 5 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और 5 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है, जिससे 4K और फुल HD वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट कैमरे की बात करें तो पंच होल के साथ 32 मेगापिक्सल का दिया गया है, जिसमें फुल HD वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें Qualcomm Snapdragon 730G processor दिया गया है, जिसमें अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। इसके साइड में फिंगरप्रिंट दिया गया है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट यानी कि दो सिम एक मेमोरी कार्ड एक साथ यूज़ कर सकते हैं। इसमें सात हज़ार एम एच की battery दिया गया है, जो 25 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें सिक्स जी बी रैम के साथ उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। दूसरे नंबर पे हमने रखा है Realme eight S five G। इसमें 6.5 इंच की full H D I P S display दिया गया है, जिसमें 90 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट और 180 हर्ट्ज़ का टच सैम्पलिंग रेट दिया गया है। इसमें मैक्सिमम 600 निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। display काफ़ी अच्छा दिया गया है। इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है, जिससे फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। सेल्फी के लिए पंच होल के साथ 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जिससे फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें MediaTek Dimensity 810 5G processor दिया गया है, जो एक पावरफुल प्रोसेसर है। इसमें अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। यह एंड्रॉयड 11 पर रन करता है। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी दो सिम एक मेमोरी कार्ड एक साथ यूज कर सकते हैं। इसमें पावर देने के लिए पाँच हज़ार एम एच की battery दिया गया है, जो 33 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। इसकी प्राइस की बात करें तो ये सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे और eight G B RAM one twenty eight G B internal memory के साथ अट्ठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे का है।
चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तीसरे नंबर पे हमने रखा है Realme 8 Pro 4G। इसके display की बात करें तो इसमें 6.4 inch full HD super AMOLED display दिया गया है। यह पंच होल के साथ आता है। इसकी display काफ़ी अच्छा दिया गया है, display से कोई शिकायत नहीं है। इसमें क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है, जिससे 4K full HD video record कर सकते हैं। फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें पंच होल के साथ 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जिससे फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके proseser की बात करें तो इसमें Qualcomm Snapdragon seven twenty G processor दिया गया है, जिससे ठीक ठाक गेमिंग कर सकते हैं। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, यानी दो सिम एक मेमोरी कार्ड यूज कर सकते हैं। इसमें पावर के लिए चार हज़ार पाँच सौ एम एच की battery दिया गया है, जो 15 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें सिक्स जी बी ram और one twenty eight G B internal memory के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और एट जी बी ram और one twenty eight G B internal memory के साथ उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। चौथे नंबर पे हमने रखा है Motorola Edge twenty Fusion five G. इस फ़ोन में ज़बरदस्त display दिया गया है, जिसमें 6.67 इंच की full H D super AMOLED की display दिया गया है, जिसमें 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और एच डी आर का भी सपोर्ट दिया गया है। display काफ़ी अच्छा दिया गया है, display में कोई शिकायत नहीं होगी। इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है, 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है, जिससे 4K और फुल एचडी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं फ्रंट कैमरे की बात करें तो इसमें 32 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है, जो बहुत अच्छा क्वालिटी का इमेज देता है। इसमें फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसमें MediaTek Dimensity 800U processor दिया गया है, जिसमें अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, यानी एक सिम एक मेमोरी कार्ड या दो सिम एक साथ यूज़ कर सकते हैं। यह एंड्रॉयड 11 पर रन करता है। इसमें पावर देने के लिए पाँच हज़ार एम एच की battery दिया गया है, जिसको चार्जिंग करने के लिए 13 वाट टर्बो चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। इसकी प्राइस की बात करें तो इसमें सिक्स जी बी ram और one twenty eight G B internal memory के साथ इक्कीस हज़ार चार सौ निन्यानवे का है, लेकिन ऑफ़र के साथ बीस हज़ार से कम प्राइस में मिल जाता है।
पाँचवें नंबर पे हमने रखा है Xiaomi Redmi Note 10 Pro 4G। इसमें बहुत कमाल का display दिया गया है, जिसमें 6.67 inch full HD super AMOLED punch hole display दिया गया है, जो 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और 120 हर्ट्ज टच सैम्पलिंग रेट के साथ आता है, जो HDR 10 को भी सपोर्ट करता है। इस इसमें क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 5 मेगापिक्सल का सुपर माइक्रो और 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। इसमें माइक्रो कैमरा कमाल का है। इसमें 4K और फुल HD वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट कैमरा यानी सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। फ्रंट कैमरे से फुल HD वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसके प्रोसेसर की बात करें तो यह Qualcomm Snapdragon 732G processor दिया गया है, जो एक पावरफुल प्रोसेसर है। यह एंड्रॉयड 11 पर रन करता है। इसमें ठीक ठाक गेमिंग कर सकते हैं। इसमें ट्रिपल सिम स्लॉट दिया गया है, जो दो सिम एक मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हैं। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इसमें पावर देने के लिए 5020 एम एच की battery दिया गया है, जिसमें 33 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है। अब इसकी प्राइस की बात करें तो ये सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। Xiaomi Redmi Note 11 Pro भी इंडिया में लॉन्च होने वाला है। छठे नंबर पे हमने रखा है iQOO Z three five G। यह एक फाइव जी फ़ोन है। इसमें six point five eight inch full H D I P S L C D display दिया गया है, जो एक वाटर ड्रॉप नॉच के साथ आता है। इसमें ट्रिपल कैमरा सेटअप दिया गया है। 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड, 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। इस, इस, इस कैमरे में 4K और फुल HD वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। फ्रंट में 16 मेगापिक्सल का कैमरा दिया गया है। फ्रंट कैमरे से फुल HD वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें Qualcomm Snapdragon 768G processor दिया गया है, जो बहुत पावरफुल प्रोसेसर है। इसमें बहुत अच्छी गेमिंग कर सकते हैं। यह एक गेमिंग फ़ोन भी है। इसमें हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया गया है, यानी दो सिम या एक सिम एक मेमोरी कार्ड एक साथ लगा सकते हैं। यह एंड्रॉयड 11 पर रन करता है। इसमें चार हज़ार चार सौ एम एच की battery दिया गया है, जो 55 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है। यह सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal memory के साथ उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। अभी हमने कुछ ऐसे smartphone के बारे में बताया जो बीस हज़ार से कम की प्राइस में आते हैं। इन सभी फ़ोन का display, camera और प्रोसेसर बहुत ही अच्छा दिया गया है। यदि कोई बाय करना चाहता तो बाय कर सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकन को ऑन कर दीजिए, जिससे हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।